पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी सोमवार दोपहर से नई दिल्ली के एम्स अस्पताल में भर्ती हैं। रूटीन चेकअप बीजेपी की तरफ से बताया गया था, लेकिन फिलहाल एम्स की तरफ से मेडिकल बुलेटिन जारी कर दिया गया है, जिसमें बताया गया है कि वो यूरिन इन्फेक्शन से परेशान हैं और इन्फेक्शन दूर होने तक अस्पताल में ही रहेंगे। जम्मू कश्मीर में मंगलवार सुबह सुबह आतंकी हमले की खबर है। सुरक्षा बलों को आतंकियों ने निशाना बनाते हुए ग्रेनेड से हमला किया था। हमले में दो पुलिसकर्मी शहीद हुए हैं। पुलवामा में कोर्ट कॉम्प्लेक्स के पास जम्मू कश्मीर पुलिस का एक दल तैनात था। आतंकियों ने पुलिस दल को निशाना बनाया। दिल्ली सरकार और उपराज्यपाल के बीच एक बार फिर टकराव की स्थिति नजर आ रही है। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल अपनी मांगों को लेकर उपराज्यपाल अनिल बैजल के घर सोमवार शाम से धरने पर बैठे हैं। उनके साथ डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया, मंत्री गोपाल राय, सत्येंद्र जैन भी पूरी रात धरने पर केजरीवाल के साथ रहे। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ मानहानि के मामले में कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी को भिवंडी की स्थानीय कोर्ट में पेश किया गया था। आपको बता दें कि अदालत में पेशी के साथ ही उन्हें दोषी करार दिया गया है, लेकिन राहुल गांधी लगातार कह रहे थे कि वो निर्दोष हैं। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने खैनी पर किसी प्रकार के प्रतिबंध लगाने की खबर को गलत बताया है। लोक संवाद कार्यक्रम में पत्रकारों से पूछे गए सवाल के बाद नीतीश कुमार ने कहा कि ऐसी कोई भी सरकार की योजना नहीं है, वैसे खैनी खाना बहुत अच्छी बात नहीं होती। कांग्रेस के अध्यक्ष राहुल गांधी ने पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी को इफ्तार पार्टी में शामिल होने का निमंत्रण दिया है, जिसे प्रणब दा ने स्वीकार भी कर लिया है। पहले अटकलें थी कि कांग्रेस ने निमंत्रण इसलिए नहीं भेजा था कि ये संघ के कार्यक्रम में नागपुर में शामिल हुए थे, लेकिन फिलहाल इफ्तार पार्टी का निमंत्रण प्रणब मुखर्जी तक पहुंच चुका है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता वाली कैबिनेट ने बाबा रामदेव के पतंजलि फूड और हर्बल पार्क को इक्यानवे एकड़ जमीन हस्तांतरित करने के प्रस्ताव को हरी झंडी दिखा दी है। बाबा रामदेव की कंपनी पतंजलि आयुर्वेद यमुना औद्योगिक विकास प्राधिकरण में एक मेगा फूड पार्क बना रही है। अमरनाथ यात्रा को बाधित करने में आतंकी संगठन महिला आतंकियों का इस्तेमाल कर सकते हैं। महिला आतंकी अमरनाथ यात्रा के मुख्य आधार शिविर भगवती नगर में घुस सकती हैं। इस आशंका को देखते हुए शिविर में सीआरपीएफ की एक महिला कंपनी की भी तैनाती की जाएगी। टीम इंडिया के तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी अफगानिस्तान के खिलाफ बंगलुरु में होने वाले एकमात्र टेस्ट से बाहर हो गए हैं। बीसीसीआई की अखिल भारतीय सीनियर चयन समिति ने मोहम्मद शमी की जगह तेज गेंदबाज नवदीप सैनी को टीम में जगह दी है। डोनाल्ड ट्रंप और किम जोंग के बीच दो और दौर की बातचीत होने के बाद कई समझौतों पर हस्ताक्षर भी हुए हैं। किम के साथ मुलाकात को ट्रंप ने ऐतिहासिक करार दिया है, जबकि किम ने कहा कि दुनिया आने वाले दिनों में बड़ा बदलाव देखेगी। इस मुलाकात को सदी की सबसे बड़ी मुलाकात कही जा रही है।